पाठ सात, कारक। नीचे दिए गए वाक्यों पर ध्यान दीजिए। बगीचे तितलियां हैं। धोनी मैच अर्धशतक बनाया। कक्षा अध्यापक राम प्रशंसा की। सब्जी वाले ग्राहक सब्जी बेची। ऊपर दिए वाक्यों में प्रयुक्त शब्दों के अर्थ हैं, परंतु फिर भी वाक्य का अर्थ नहीं समझ आ रहा। इन वाक्यों को अर्थपूर्ण इस प्रकार बनाया जा सकता है। बगीचे में तितलियां हैं। धोनी ने मैच में अर्धशतक बनाया। कक्षा में अध्यापक ने राम की प्रशंसा की। सब्जी वाले ने ग्राहक को सब्जी बेची। ऊपर दिए गए वाक्यों को ध्यान से पढ़िए तो पता चलेगा कि वाक्य का अर्थ इसलिए नहीं निकल रहा था क्योंकि वाक्यों में संज्ञा, सर्वनाम और क्रिया तो थे, लेकिन उनका आपस में संबंध बताने वाले शब्द नहीं थे। कारक। जिन शब्दों से हमें संज्ञा व सर्वनाम का क्रिया से संबंध का बोध होता है, उन्हें कारक कहा जाता है। ये संबंध दिखाने वाले शब्द ही कारक कहलाते हैं। ने, में, को इनके चिन्ह होते हैं। कारक। जिन शब्दों से हमें संज्ञा व सर्वनाम का क्रिया से संबंध का बोध होता है, उन्हें कारक कहा जाता है। कारक के भेद। कारक के आठ भेद होते हैं। कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक, संबोधन कारक। पाठ सात, कारक। नीचे दिए गए वाक्यों पर ध्यान दीजिए। बगीचे तितलियां हैं। धोनी मैच अर्धशतक बनाया। कक्षा अध्यापक राम प्रशंसा की। सब्जी वाले ग्राहक सब्जी बेची। ऊपर दिए वाक्यों में प्रयुक्त शब्दों के अर्थ हैं, परंतु फिर भी वाक्य का अर्थ नहीं समझ आ रहा। इन वाक्यों को अर्थपूर्ण इस प्रकार बनाया जा सकता है। बगीचे में तितलियां हैं। धोनी ने मैच में अर्धशतक बनाया। कक्षा में अध्यापक ने राम की प्रशंसा की। सब्जी वाले ने ग्राहक को सब्जी बेची। कारक चिन्ह लगाने से ही वाक्य पूर्ण रूप से स्पष्ट हो जाते हैं। कारक चिन्ह को परसर्ग अथवा विभक्ति चिन्ह भी कहते हैं। सभी कारकों की विभक्ति या चिन्ह होते हैं। कर्ता कारक विभक्ति चिन्ह ने जिस शब्द से काम करने वाले का पता चलता है उसे कर्ता कारक कहा जाता है। जैसे माताजी खाना बना रही हैं, पाठकों ने पाठ पढ़ा, नौकरानी ने घर की सफाई की, सोहन खेल रहा है। इन वाक्यों में माताजी, पाठकों, नौकरानी और सोहन करता है।
सभी काम इन लोगों ने किए। ने विभक्ति के बिना भी कर्ता कारक होना संभव है। ध्यान दीजिए, ने केवल भूतकाल के वाक्यों में प्रयुक्त होता है। ने का प्रयोग अकर्मक क्रियाओं के साथ कभी नहीं होता। कर्ता कारक को पहचानने के लिए क्रिया से किसने या कौन का प्रश्न किया जाता है। जो उत्तर मिले वही कर्ता होगा। जैसे खेल रहा है, कौन? उत्तर सोहन। कर्म कारक विभक्ति चिन्ह को। किसी वाक्य में शब्द के जिस रूप पर क्रिया का प्रभाव पड़े वह कर्म कारक कहलाता है। जैसे तमन्ना पत्र लिखती है, मैंने पुस्तक को पढ़ा, मोना फल लेकर बाजार गई। ऊपर लिखे इन वाक्यों में पत्र, पुस्तक, फल और बाजार सभी कर्म कारक हैं। कर्म कारक की पहचान क्रिया के साथ कौन, किसने, क्या, किसको, कहाँ प्रश्न किए जाते हैं। जो उत्तर मिले वह कर्म कारक है। किसी वाक्य में दो कर्म भी हो सकते हैं, जैसे फल और बाजार दोनों कर्म हैं। करण कारक विभक्ति के द्वारा से। जिस साधन से कर्ता काम करता है उस साधन या माध्यम को करण कारक कहा जाता है। जैसे रोहन गुड्डे से खेल रहा है, शिशु बोतल से दूध पीता है। ऊपर दिए गए उदाहरणों में गुड्डे व बोतल साधन हैं, जिनके द्वारा क्रियाएं पूरी हो रही हैं, अतः ये करण कारक हैं। कर्ता कारक विभक्ति चिन्ह ने। जिस शब्द से काम करने वाले का पता चलता है उसे कर्ता कारक कहा जाता है। जैसे माताजी खाना बना रही हैं, पाठकों ने पाठ पढ़ा, नौकरानी ने घर की सफाई की, सोहन खेल रहा है। इन वाक्यों में माताजी, पाठकों, नौकरानी और सोहन करता है। सभी काम इन लोगों ने किए। ने विभक्ति के बिना भी कर्ता कारक होना संभव है। संप्रदान कारक को के लिए। कर्ता जिसके लिए काम करता है उसे दिखाने वाले शब्दों को संप्रदान कारक कहा जाता है। जैसे मीना ने गरीबों को भोजन कराया, अध्यापक ने परीक्षा के लिए अभ्यास करवाया, रोशन ने नौकर को वेतन दिया। ऊपर दिए वाक्यों में गरीबों, परीक्षा, नौकर को वेतन संप्रदान कारक हैं। अपादान कारक से अलग होने में संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से एक का दूसरे से अलग होना, तुलना करना, डराना आदि भाव स्पष्ट हो, वे अपादान कारक कहलाते हैं। जैसे पेड़ से फल गिरा, रीना शीना से अधिक सुंदर है, छोटा बच्चा शेर से डर गया, ऊपर दिए गए उदाहरणों में शीना, बच्चा व पेड़ अपादान कारक हैं, क्योंकि इनमें अलगाव, तुलना और डर का भाव है। संबंध कारक का, के, की, रा, रे, री। संज्ञा का वह रूप जो दो सर्वनामों व दो संज्ञाओं का आपस में संबंध बताता है, उसे संबंध कारक कहते हैं। जैसे यह विद्यालय श्यामा का है, वह मोहन की कार है, आज रोहन की बहन की शादी है। इन वाक्यों में श्यामा का, मोहन की और रोहन की संबंध कारक हैं। अधिकरण कारक पर, में। संज्ञा का वह रूप जिससे क्रिया का स्थान, समय और आदर का बोध होता है, उसे अधिकरण कारक कहते हैं। जैसे शेर लोमड़ी पर झपटा, अध्यापक कक्षा में पढ़ा रहे हैं, बिल्ली छत पर बैठी है। ऊपर दिए गए उदाहरणों में लोमड़ी पर, कक्षा में और छत पर अधिकरण कारक के उदाहरण हैं, क्योंकि ये झपटा, पढ़ा रहे हैं तथा बैठी है क्रियाओं के आधार पर बने हैं। संप्रदान कारक को, के लिए। कर्ता जिसके लिए काम करता है उसे दिखाने वाले शब्दों को संप्रदान कारक कहा जाता है। जैसे मीना ने गरीबों को भोजन कराया, अध्यापक ने परीक्षा के लिए अभ्यास करवाया, रोशन ने नौकर को वेतन दिया। ऊपर दिए वाक्यों में गरीबों, परीक्षा, नौकर को वेतन संप्रदान कारक। संबोधन कारक अरे, हे। वे संज्ञा शब्द जिन्हें किसी को बुलाने के लिए प्रयुक्त किया जाता है संबोधन कारक कहलाते हैं। जैसे हे ईश्वर, सब खुश रहें। अरे तुम कैसे हो? भाइयों और बहनों, देश तुम्हें पुकार रहा है। ऊपर दिए वाक्यों में हे ईश्वर, अरे और भाइयों और बहनों आदि संबोधन कारक हैं। विशेष संबोधन कारक में विस्मय आदि बोधक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। अब आपने जाना, वाक्य में शब्दों का क्रिया से संबंध कारक कहलाता है। कारक चिन्ह को परसर्ग या विभक्ति चिन्ह भी कहते हैं। संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन कारक के भेद हैं। कारक की पहचान कुछ प्रश्न पूछकर की जाती है। कर्ता कारक का प्रयोग तीनों कालों में से केवल भूतकाल में होता है। अपादान कारक और करण कारक दोनों का परसर्ग से होता है, परंतु दोनों अलग-अलग अर्थ को दर्शाते हैं। आओ अभ्यास करें। सही वाक्य के आगे सही तथा गलत के आगे गलत का चिन्ह लगाइए। नीचे दिए गए वाक्यों में रेखांकित शब्दों के कारक लिखिए।
संबोधन कारक। अरे, हे, वे संज्ञा शब्द जिन्हें किसी को बुलाने के लिए प्रयुक्त किया जाता है, संबोधन कारक कहलाते हैं। जैसे, हे ईश्वर, सब खुश रहें। अरे, तुम कैसे हो? भाइयों और बहनों, देश तुम्हें पुकार रहा है। ऊपर दिए वाक्यों में हे ईश्वर, अरे और भाइयों और बहनों आदि संबोधन कारक कोष्ठक में से उचित विभक्ति चुनकर वाक्य पूरा कीजिए। दिए गए वाक्यों को पूरा कीजिए। सही विकल्प पर सही लगाइए।